आइए चलिए अब देखते हैं साझेदारों के प्रकार को। आइए अब हम चर्चा करते हैं साझेदारों के प्रकार पर, इसे हम इंग्लिश में कह सकते हैं काइंड्स ऑफ पार्टनर। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो पहले साझेदारी का प्रकार है वो है सामान्य या सक्रिय साझेदार। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है, ये जो साझेदार होते हैं ये इनके जो दायित्व होते हैं वो असीमित होते हैं। मतलब ये वो साझेदार होते हैं जो पूंजी भी लगाते हैं और सारे निर्णय लाभ हानि के लिए दायित्व या उत्तरदायी होते हैं। इसके बाद हम दूसरे साझेदारी की बात करें तो सीमित साझेदार। ये जो साझेदार होते हैं, सीमित साझेदार जो होते हैं वे केवल साझेदारी में अपनी पूंजी लगाते हैं। यहाँ पे इनको वो अधिकार प्राप्त नहीं होते हैं जिससे कि वो व्यवसाय के लिए कोई डिसीजन ले सके, निर्णय ले सके या साझेदारी में पार्टिसिपेट कर सके। जो निष्क्रिय अथवा शांत साझेदार होते हैं, ये वो साझेदार होते हैं जो अपनी पूंजी भी लगाते हैं, साथ ही साथ इन्हें वे सारे दायित्व भी प्राप्त होते हैं या सारे अधिकार भी प्राप्त होते हैं साझेदारी के, लेकिन ये स्व इच्छा से साझेदारी में क्या करते हैं, शांत रहते हैं और उसमें भाग नहीं लेते। नाम मात्र के साझेदार, ये वे साझेदार होते हैं जो कि न पूंजी लगाते हैं न ये किसी दायित्व का वहन करते हैं, बस ये केवल अपने नाम को उस साझेदारी में चलाने के लिए क्या करते हैं, अधिकार देते हैं। वे अधिकार क्यों देते हैं? ताकि इससे क्या होगा, उस फर्म का नाम होगा, एक वो ब्रांड नेम में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हम बात करते हैं अवयस्क साझेदार की। ये वे साझेदार होते हैं जो कि 18 वर्ष की उम्र से कम के होते हैं। अब जैसे कि आप जानते हैं कि किसी भी साझेदार को वयस्क होना ज़रूरी है, लेकिन अवयस्क साझेदार जो है वो केवल लाभ आर्जन की दृष्टि से जो है बाकी के जो साझेदारी सदस्य हैं उनकी हामी के बाद ही इन्हें सदस्य बनाया जा सकता है। फिर बात आती है लाभों के साझेदार। ये वे साझेदार होते हैं जो अपनी पूंजी लगाते हैं और केवल लाभों में इनकी साझेदारी होती है। ये देनदारी या ऋण को चुकाने के लिए उत्तरदायी नहीं होते हैं। फिर हम बात करते हैं गत्यावरोध या प्रदर्शन द्वारा साझेदार। ये वे साझेदार होते हैं जो फर्म के साझेदार नहीं होते हैं, लेकिन क्या करते हैं, ये अपने प्रदर्शन के द्वारा या अपने आचरण के द्वारा मौखिक या लिखित रूप से यह प्रदर्शित करने की कोशिश करते हैं कि यह फर्म के साझेदार हैं। और अगर ये लोग अगर फर्म के लिए या कोई अनुबंध बनाते हैं तो इसके लिए वह स्वयं जिम्मेदार होंगे।
फिर आती है बात आगंतुक साझेदार की। ये वे नवीन साझेदार होते हैं जो पहले से मौजूद साझेदारों के हामी भरने के बाद या उनकी इच्छा से ही उस व्यवसाय में उन्हें आने की अनुमति दी जाती है नए साझेदारों को, तो उन्हें हम कहते हैं आगंतुक साझेदार। फिर बात आती है बाहर जाने वाले साझेदार। ये वे साझेदार होते हैं जो स्व इच्छा से उस फर्म से या उस व्यवसाय को छोड़ देते हैं या उसकी साझेदारी को छोड़ देते हैं। तो ये बच्चों होते हैं साझेदारी के प्रकार। अब हमने साझेदारी को प्रकार को जानने के बाद हम देखते हैं कि साझेदारी के लाभ क्या हैं, यानी एडवांटेजेस ऑफ पार्टनरशिप क्या हैं। जो पहला पार्टनरशिप का एडवांटेज है वो है स्थापना की सुगमता। बच्चों देखो, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसमें जो है पार्टनरशिप में बहुत इजीली क्या अनुबंध बन जाते हैं और उस अनुबंध के मुताबिक ही वहाँ पे उसकी स्थापना हो जाती है। और इसमें क्या होता है, दो या दो से अधिक व्यक्तियों की आवश्यकता होती है साझेदारी करने के लिए। अगर वो व्यक्ति अगर मिल गए हैं, उनके बीच अनुबंध बन गए हैं, तो बहुत ही सुगमता से इस सदस्य या इस सदस्य रूपी जो पार्टनरशिप है किसी फर्म की वो चालू की जा सकती है या किसी फर्म में पार्टनरशिप चालू की जा सकती है, हम कह सकते हैं। दूसरा जो बिंदु आता है, दूसरा या लाभ कह सकते हैं हम, दूसरा लाभ है अधिक वित्तीय साधन। अब क्या होते हैं, साझेदार हैं तो उनके पास पूंजी भी है, पूंजी की व्यवस्था होने से क्या होता है, अधिक वित्तीय साधन है। व्यवसाय में पूंजी लगाना है, अगर एक व्यवसायी के पास नहीं तो वो दूसरे साझेदारों से ले सकता है। तो इससे क्या होता है, कभी भी पूंजी की कमी उत्पन्न नहीं होती है, व्यवसाय जो है सुगमता पूर्वक चलता रहता है, जो कि दूसरा लाभ कहलाता है। तीसरा है पंजीयन अनिवार्य नहीं है। देखिए बच्चों, मैंने पहले भी बताया है कि साझेदारी में पंजीयन अनिवार्य नहीं है, ठीक है, वह मौखिक या लिखित रूप में हो सकता है, लेकिन अगर ये लिखित रूप में हो तो ही बहुत अच्छा रहता है, ये फर्म के भविष्य के लिए बहुत अच्छा रहता है। अधिनियम 1932 के अंतर्गत क्या होता है, ये साझेदारी का रजिस्ट्रेशन कराया जाता है। चौथा जो लाभ है वो कहता है विभिन्न क्षमताओं का संगम है। अब देखिए, कोई भी व्यक्ति जो है हम कह सकते हैं उसमें सारे गुण नहीं होते, ठीक है, एक व्यवसाय को चलाने के लिए। अब एक व्यवसाय बड़ा हो गया है, उसमें बहुत सी चीज़ें होती हैं, तो जब उसमें सदस्य आते हैं, साझेदार आते हैं, तो साथ ही साथ उनमें क्या आते हैं, उनकी विभिन्न क्षमताएं भी शामिल होती हैं। कोई व्यक्ति प्रबंध में अच्छा है तो कोई व्यक्ति नियंत्रण में अच्छा है, तो कोई व्यक्ति जो है लोगों को सिखाने में, कार्य को ट्रेनिंग देने में अच्छा है, तो कोई व्यक्ति स्टाफिंग में अच्छा है। स्टाफिंग में अच्छा है मतलब कि किस कार्य के लिए किस तरह के व्यक्ति की आवश्यकता है, उनकी क्वालिफिकेशंस क्या होने चाहिए, उनमें क्या गुण होने चाहिए, वह इसमें अच्छा है। तो हर व्यक्ति में एक अलग सी क्षमता होती है, वो अलग सी चीज़ के स्पेशलिस्ट होता है। तो इसे हम कह सकते हैं कि जब इतने लोग एक साथ करते हैं तो वहाँ पे विभिन्न क्षमताओं का संगम होता है, जिससे व्यवसाय और अच्छी तरीके से आगे बढ़ सकता है। जो अगला जो साझेदारी का लाभ है वो है लोचदार संस्था। अब लोचदार संस्था कैसे हो सकती है? देखिए, साझेदार भी हैं, साथ ही साथ क्या हो गया, व्यवसाय में पूंजी भी है। पूंजी के साथ साथ जब इतने सारे क्षमताएँ एक साथ हैं तो वहाँ जब इतने सारे बुद्धिजीवी एक साथ काम कर रहे हैं तो वो एक लोचदार संस्था की तरह कार्य करने लगती है। कैसे? अब अब जैसे ही व्यावसायिक वातावरण में परिवर्तन आते हैं, अब ये जो साझेदार हैं वो एक बुद्धिजीवी हैं, वो उस तरीके से क्या करते हैं, अपनी क्षमताओं का यूज़ करते हैं या उसका उपयोग करते हुए ये जो व्यावसायिक वातावरण में परिवर्तन आ रहे हैं उसके अनुरूप अपने व्यवसाय को परिवर्तित करते हैं, जिससे व्यवसाय को क्या होता है, लाभ होता है। तो यह भी एक प्रकार का लाभ है कि जो लोचदार संस्था होती है, मतलब साझेदारी से एक संस्था लोचदार संस्था हो जाती है। अगला जो एडवांटेज है या लाभ है वो कहता है कार्य विभाजन। अब एक व्यक्ति जब कार्य कर रहा था तो उसी पर पूरा क्या था, भार था कि पूंजी के बारे में ही उसको सोचना है, उसको किस तरीके से ऋण चुकाना है वो भी उसको सोचना है। अब व्यवसाय में और भी कई कार्य रहते हैं, सारी चीज़ों की जिम्मेदारी उन पे थी। अब ऐसा नहीं, जैसे ही साझेदार आ जाते हैं तो क्या होते हैं, वे सभी फर्म के मालिक होते हैं, तो क्या होते हैं, उनकी कुशलता के अनुसार क्या होता है, कार्य का विभाजन होता है, जिससे किसी एक व्यक्ति पर पूरा लोड नहीं पड़ता, किसी भी तरीके का पूरा, न पूंजी का पूरा लोड पड़ता है, न लाभ का, न हानि का, न ही विभिन्न कार्यों का। तो इससे क्या होता है, एक व्यवसाय जो है उचित रूप में आगे बढ़ता है और वो लाभ को प्राप्त करता है। अगला जो एडवांटेज है वो है संतुलित निर्णय। अब जब इतने बुद्धिजीवी या इतने साझेदार एक साथ कार्य कर रहे हैं तो किसी भी बिंदु पर या किसी भी मुद्दे पर जब कोई डिस्कशन किया जाता है, चर्चा की जाती है और उसके लिए कुछ सॉल्यूशंस निकाले जाते हैं, कुछ उसके लिए निर्णय लिए जाते हैं, तो ये जो निर्णय होते हैं वो संतुलित होते हैं। जो अगला एडवांटेज या लाभ है वो है गोपनीयता। अब बच्चों देखिए क्या होता है कि उस फर्म में जितने भी साझेदार या किसी भी फर्म में जो साझेदार होते हैं वो क्या होते हैं, स्वयं फर्म के मालिक की तरह कार्य करते हैं। तो वे क्या करते हैं, अपने अपने जो कार्य हैं, उनकी कुशलता या उनकी क्षमता के अनुसार वो अपने कार्यों को अच्छे से करते हैं, पूर्ण समर्पण भाव से करते हैं। वहाँ गोपनीयता की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि वहाँ पे उन्हें उसका लेखा जोखा मेंटेन नहीं करना है, क्योंकि जो भी लाभ होगा वो फर्म को होगा और फर्म को अगर लाभ होगा तो वो किसको होगा, अल्टीमेटली वो साझेदारों को होगा। तो यहाँ पे गोपनीयता भी एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है, क्योंकि कोई भी बात जो कि गोपनीय होनी चाहिए वो सदस्यों या साझेदारों के मध्य ही रहती है और वह उससे बाहर नहीं निकलती है। जो अगला एडवांटेज है वो कहता है अत्यधिक लाभ की प्रेरणा। जैसे कि मैंने बताया कि जो साझेदार होते हैं वो फर्म के मालिक की तरह कार्य करते हैं, तो वो पूर्ण समर्पण भाव से कार्य करते हैं उनके लिए, ताकि क्या हो कि अत्यधिक मात्रा में फर्म को लाभ हो और जैसे ही फर्म को लाभ होता है वो अल्टीमेटली किसको लाभ होता है, साझेदारों को। तो यहाँ पे जो नौवां एडवांटेज या लाभ है वो सत्य होता है कि अत्यधिक लाभ की प्रेरणा मिलती है इससे। जो अंतिम लाभ है वो है प्रबंध में मितव्ययता। अब क्योंकि ये लोग अपनी पूंजी लगाते हैं तो प्रबंध करते समय किसी भी व्यवसाय के प्रबंधन में जिन संसाधनों की आवश्यकता है वो उन संसाधनों की पूर्ति करते हैं, लेकिन उनके वेस्टेज पे या उनको गलत तरीके से इस्तेमाल करने पे उस पे उनकी रोक रहती है। वो मितव्ययी रूप से अपने संसाधनों का अच्छी तरीके से पूर्ण रूप से इस्तेमाल करते हैं ताकि उनको हानि न पहुंचे और उनकी पूंजी का नुकसान ना हो। तो बच्चों इस तरीके से हमने साझेदारी के लाभ यानी पार्टनरशिप के एडवांटेजेस को देखा। आइए अब हम देखते हैं सिक्के का दूसरा पहलू कि साझेदारी की हानियाँ क्या हैं, यानी उसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं। हम देख रहे हैं साझेदारी के दोष यानी डिसएडवांटेजेस ऑफ पार्टनरशिप। इसमें जो पहला दोष होता है वो है अस्थायी अस्तित्व। जैसे कि बच्चों आप जानते हैं कि जो पार्टनरशिप है वो किसी भी अनुबंध के माध्यम से जुड़ा होता है, तो इसका समापन अनुबंध के तहत ही हो सकता है, ठीक है। और दूसरी चीज़, अगर इसमें जो साझेदार हैं अगर अचानक उसकी मृत्यु हो जाती है या वो कह सकते हैं पागल हो जाता है या किसी भी तरीके से वह एक साझेदार की तरह कार्य नहीं कर सकता, तब वहाँ पर क्या हो जाता है, इस तरह के जो अस्तित्व है यानी साझेदारी के अस्तित्व समाप्त हो जाता है। तो यहाँ पे अस्थायी अस्तित्व होता है साझेदारी का, हम कह सकते हैं। जो दूसरा दोष है वो है सीमित साधन। अगर हम संयुक्त पूंजी कंपनी की तुलना में साझेदारी को देखें तो यहाँ जो साधन होते हैं वो सीमित होते हैं और जो पूंजी भी होती है वो सीमित होती है। तो इससे क्या होता है कि व्यवसाय में अगर ज़रूरत से ज़्यादा पूंजी लग रही है तो यहाँ पर व्यवसाय को हानि होती है क्योंकि वहाँ पे साधन सीमित हो जाते हैं और पूंजी भी कम हो जाती है, जिससे ऋण लेना पड़ता है और अगर ऋण नहीं चुका पाए तो उससे व्यवसाय को क्या होता है, हानि होती है। हम तीसरे दोष के बारे में चर्चा करते हैं। तीसरा दोष क्या है, निर्णय में देरी। अब कैसे निर्णय में देरी होती है? जैसे कि मैंने आपको बताया, जब एक फर्म में कई साझेदार हैं तो हर छोटे बड़े निर्णय के लिए उन साझेदारों के बीच उन मुद्दों पर चर्चा की जाती है। तो उन हर छोटे बड़े निर्णयों को लेने के लिए वहाँ क्या लगता है, टाइम लगता है। तो हम कह सकते हैं कि जो पार्टनरशिप है एक टाइम टेकिंग प्रोसेस भी है। आगे हम बढ़ते हैं कि क्या दोष है नेक्स्ट इसका इसका अगला दोष है वो है असीमित दायित्व। अब इसका सबसे जो अच्छा पॉइंट था या एडवांटेज था वो ही इसका एक दोष भी है कि यह असीमित दायित्व है। जैसे ही व्यवसाय को हानि होती है वहाँ पे केवल व्यवसाय की जो संपत्तियाँ हैं उस पर दबाव नहीं पड़ता, साथ ही साथ उनके जो दायित्व हो जाते हैं वो उनकी निजी संपत्तियों से भी पूरे किए जाते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा दोष है इस साझेदारी का। हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं साझेदारी के अगले दोष को, वो है समन्वय का अभाव। जब इतने सारे लोग काम करेंगे साथ में तो कहीं ना कहीं कुछ न कुछ मनमुटाव, लड़ाई झगड़ा, मतलब उनके बीच जो है समन्वय यानी कोऑर्डिनेशन का अभाव यानी लैक होगा, जिससे क्या होता है फर्म को काम करने में आगे मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। जो अगला दोष है वो है हित हस्तांतरण में कठिनाई। यहाँ पे सबसे बड़ी कठिनाई होती है क्योंकि जब तक उस फर्म के सभी साझेदार इस हित हस्तांतरण के लिए राजी नहीं होंगे तब तक इसको नहीं किया जा सकता या हित के हस्तांतरण में कठिनाई उत्पन्न होती है। जो अगला दोष है वो कहता है संचालन में शिथिलता। अब क्या होता है जब यहाँ पे बहुत से साझेदार काम करते हैं और उनमें अगर संचालन तथा प्रबंध जैसी क्षमताओं का अभाव पाया जाएगा तो इससे स्पष्ट होगा कि क्या यहाँ पे जो फर्म है उसके संचालन में प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी या उसके संचालन में शिथिलता पाई जाएगी। जो अगला बिंदु है वो कहता है स्वतंत्रता का अभाव। यहाँ पे क्या होगा, अगर कोई भी साझेदार किसी बचपने में या ऐसा जानबूझकर या कोई भी ऐसा कार्य करता है या निर्णय लेता है जिससे फर्म को हानि होती है तो इससे फर्म को नहीं बल्कि सारे सदस्यों को या सारे साझेदारों को इससे हानि का सामना करना पड़ता है और यही होता है स्वतंत्रता का अभाव। हम अगले दोष की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला दोष कहता है समाप्ति के बाद भी दायित्व।
जैसे कि आप जानते हैं कि कोई भी व्यवस्था अगर समाप्त हो जाती है तो उसके बाद उसके दायित्व ख़त्म हो जाते हैं या समाप्त हो जाते हैं। लेकिन साझेदारी व्यवस्था की यही मुश्किल है या यही दोष है कि साझेदारी समाप्ति के बाद भी अगर उसके दायित्व बचे हुए हैं तो वो दायित्व जब तक समाप्त नहीं हो जाते तब तक क्या होता है, यह व्यवस्था समाप्त नहीं होती। तो बच्चों, इस तरीके से हमने क्या समझा कि ये साझेदारी के दोष हैं। अब इससे हम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? इससे सिंपल सा एक निष्कर्ष ये निकाल सकते हैं या इसको कंक्लूड हम इस तरीके से कर सकते हैं कि जो साझेदारी होती है वो जो है न कि बहुत बड़े व्यवसाय के लिए उचित है, न ही बहुत छोटे व्यवसाय के लिए। जो मीडियम लेवल पे व्यवसाय या बिजनेस चलेगा उसी के लिए जो पार्टनरशिप है वो उचित रहता है। बच्चों, आइए अब हम देखते हैं कि साझेदारी और एकाकी व्यवसाय में क्या अंतर है।
साझेदारी तथा एकाकी व्यवसाय में अंतर। Difference between partnership and sole trade. पहले अंतर का आधार लेते हैं अधिनियम। तो साझेदारी व्यवसाय में देखेंगे, साझेदारी संगठन पर भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 लागू होता है और एकाकी व्यवसाय में एकाकी व्यवसाय के लिए कोई विशेष अधिनियम नहीं पाया जाता। दूसरा अंतर का आधार लेते हैं सदस्यों की संख्या। तो साझेदारी में सदस्य संख्या एक से अधिक होना अनिवार्य होता है और एकाकी व्यवसाय में एक से अधिक सदस्य नहीं होते। अंतर का तीसरा आधार हम अनुबंध लेते हैं। तो साझेदारी व्यवसाय में देखें तो इसके लिए अनुबंध का किया जाना आवश्यक होता है और एकाकी व्यवसाय अगर देखें तो इसके लिए किसी समझौते की आवश्यकता नहीं होती। चौथे अंतर का आधार हम स्थापना लेते हैं तो उसमें साझेदारी व्यवसाय में देखते हैं तो इसकी स्थापना का कार्य एकाकी व्यवसाय की तुलना में कठिन होता है और एकाकी व्यवसाय में देखें तो एकाकी व्यवसाय की स्थापना का कार्य सरल होता है। पांचवा अंतर का आधार क्षेत्र लेते हैं तो साझा साझेदारी का क्षेत्र व्यापक होता है और एकाकी व्यवसाय का जो क्षेत्र होता है वो सीमित होता है। छठवें अंतर का आधार वित्तीय साधन लेते हैं। साझेदारों की संख्या अधिक होने से वित्तीय साधन अधिक होते हैं और एकाकी व्यवसाय में इसमें एक व्यक्ति होने से पूंजी की मात्रा सीमित होती है।
सातवां अंतर का आधार गोपनीयता लें तो साझेदारी व्यवसाय को अगर देखें हम तो इसमें अपेक्षाकृत गोपनीयता का अभाव होता है और एकाकी व्यवसाय देखें तो इसमें पूर्ण गोपनीयता पाई जाती है। अंतर का अगला आधार यानी आठवां आधार प्रबंध व संचालन देखें तो साझेदारी व्यवसाय में अगर हम देखें तो साझेदारी में सभी अथवा सभी की ओर से कोई एक साझेदार फर्म का प्रबंध व संचालन करता है और एकाकी व्यवसाय में देखें तो प्रबंध व संचालन का समस्त दायित्व एकाकी व्यवसायी पर होता है। नौवां अंतर का आधार अब हम शीघ्र निर्णय लेते हैं और साझेदारी व्यवसाय में अगर इसका कॉन्सेप्ट समझें तो इसमें सभी कार्य अन्य साझेदारों की सलाह लेकर किए जाते हैं, इस कारण निर्णय में देरी होती है। और एकाकी व्यवसाय में अगर देखें तो इसमें शीघ्र निर्णय लिया जा सकता है क्योंकि निर्णय लेने वाला एक ही व्यक्ति होता है। दसवां अंतर का आधार अवयस्क लें तो साझेदारी व्यवसाय में अगर हम देखें तो एक अवयस्क इसका सदस्य हो सकता है, लेकिन एकाकी व्यवसाय में अवयस्क एकाकी व्यापार नहीं हो सकता। ग्यारहवां अंतर का आधार हम लेते हैं हित हस्तांतरण। तो साझेदार अपना हित स्वतंत्रता पूर्वक हस्तांतरित नहीं कर सकता, उसे इस हेतु अन्य साझेदारों से सहमति लेनी पड़ती है। और एकाकी व्यवसाय में देखें तो एकाकी व्यापारी अपना हित हस्तांतरित करने के लिए पूर्ण स्वतंत्र होता है। बारहवां अंतर का आधार हम लेते हैं लाभ हानि विभाजन। इसमें लाभ हानि का विभाजन समझौते के अनुसार होता है और एकाकी व्यवसाय में देखें तो इसमें लाभ हानि का प्राप्तकर्ता केवल स्वयं एकाकी व्यापारी होता है। तेरहवां और अंतिम अंतर का आधार समापन लें तो साझेदारी व्यवसाय में हम देखें तो इसके समापन में कुछ देर लगती है क्योंकि इसके लिए औपचारिकताओं का पालन करना पड़ता है। अगर एकाकी व्यवसाय में देखें तो उसके स्वामी की इच्छा पर कभी भी समाप्त किया जा सकता है।
तो बच्चों, इस तरीके से हमने साझेदारी तथा एकाकी व्यवसाय में अंतर को जाना।